बालों को घना, चमकदार और मुलायम बनाने के लिए आज हम बनाएंगे aloe vera का तेल। जी हाँ, बहुत ही आसानी से हम इसे घर पर बना सकते हैं। सिंपल से इंग्रेडिएंट हैं जो कि इजीली हमारे घर पर या फिर आसपास मिल जाते हैं। इसे बनाने की एकदम सिंपल रेसिपी लेकर आए हैं। मैं मधुलिका Food Connection में आप सबके लिए बहुत ही बढ़िया hair oil लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना।
इस oil को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे aloe vera का पल्प निकालेंगे। इसके लिए aloe vera की फ्रेश लीव्स लें, उसके साइड्स को रिमूव कर दें ताकि इसके कांटे अलग हो जाएं। अब हम इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में तोड़ लेंगे और इसे बीच में से हम स्लिट करेंगे ताकि इसका हम पल्प कलेक्ट कर सकें। आप जब भी इस तरह से पल्प इसका कलेक्ट करना चाहते हैं, आप इसे इमीडिएट प्लांट से तोड़ें और उसके बाद इमीडिएट आप निकालेंगे तो आपको अच्छी मात्रा में और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का पल्प मिलेगा। अब हम एक प्लेट लेंगे, आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं और उसमें एक चम्मच की हेल्प से इसे स्क्रैप आउट करते हुए पल्प को कलेक्ट कर लेंगे ताकि हमारा जो ये काम है फटाफट से हो जाए। आप कोई चाकू भी इसका यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसे हमें काफ़ी अच्छे से निकाल लेना है, काफ़ी मैसी है, लेकिन एक बार यदि आप इसे निकाल लेंगे तो हमारा काम फटाफट से हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर करीब हमको आधा कप के करीब पल्प चाहिए, उसी अकॉर्डिंग आप इसकी स्टेम्स को कट करें। तो ये आधा कप हमें यहाँ पे ये पल्प मिल चुका है। इसके छोटे-छोटे पीसेस भी कर लें ताकि हमें इसे पकाने में इजी हो जाए। तो इस तरह से पल्प इकट्ठा करने के बाद में हम इसका बहुत ही बढ़िया hair oil बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने ये वर्जिन coconut oil लिया है, ये ऑनलाइन इजीली मिल जाता है। इस 200 एम एल हम यहाँ पर ये coconut oil एक हैवी बॉटम कढ़ाई में लेंगे और इसके बाद में हम इसमें निकाला हुआ aloe vera का फ्रेश पल्प डाल देंगे। इस तरह से डालने के बाद में हम यहाँ पर अब गैस ऑन करेंगे। पहले से गैस ऑन ना करें, हमें बाद में गैस ऑन करनी है। उसके बाद में हम इसे लो फ्लेम पर कंटिन्यूस हिलाते हुए पकाएंगे, क्योंकि यहाँ पर ये काफ़ी पल्पी है, इसमें बहुत मॉइस्चर होता है। तो जब आप यहाँ पर गैस ऑन करेंगे और धीरे-धीरे गर्म होने लगेगा तो आप देखेंगे इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आएगी और थोड़ा सा तेल उछलेगा भी, क्योंकि इसमें मॉइस्चर है। इसी मॉइस्चर को हमें सुखाना है और जो ये पल्प है इसे हमें जला लेना है ताकि सारा इसमें इसके aloe vera के जो सारे बेनिफिट्स और गुण हैं इस oil में आ जाएं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अमेजिंग oil होता है। ये हेयर फॉल को कम करता है, बालों में शाइन लाता है और बालों को काफ़ी घना बनाता है। तो इस तरह से हमें इसे यहाँ पर लो फ्लेम पर कंटिन्यूस हिलाते हुए पका लेना है। और आप देख रहे हैं धीरे धीरे जो ये aloe vera का जेल है वह श्रिंक होता जा रहा है, यानी जल रहा है। इसे बहुत ज़्यादा जलाना भी नहीं है, बस हमें इसे ब्राउन कर लेना है। तो इससे हमें जो coconut oil है उसके भी बेनिफिट्स मिलेंगे। अब हम इसे गैस से उतार लेंगे और इसे इसी तरह से ठंडा होने देंगे, क्योंकि अभी तेल काफ़ी गर्म है और इसमें भी aloe vera के जो पीसेस दिख रहे हैं ये थोड़े से पक जाएंगे। तो इसे हमने अच्छे से ठंडा कर लिया है, aloe vera अच्छे से पक गया है। तो इसे ओवर कुक ना करें, इसी तरह से पकाने के बाद में ठंडा कर लें। और ठंडा करने के बाद में आप देख सकते हैं कितना क्रिस्टल क्लियर हमारा ये oil बना है। अब हम इसे छान लेते हैं। यहाँ पर आपको कपड़ा कपड़े से छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल आपकी जो भी चाय की छलनी है उससे छान लें, पर ध्यान रखें ठंडा करने के बाद ही आप इसे छानें और किसी ग्लास बॉटल में, ग्लास जार में रखेंगे तो इसकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा बढ़ती है। इस तरह से कोई भी चीज़ को यदि आपको कभी भी प्रिजर्व करना है तो आप ग्लास बॉटल का ही यूज़ करें। अब हम इसे अच्छे से छान लिया है। आप देखिए ऊपर हमारा ये पल्प कलेक्ट हो गया है। इतना ही पल्प हमारा बचा है, बाकी सारा हमारा इस तेल में अच्छे से इसके गुण आ गए हैं। तो इस तरह से तेल को आप महीने दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये तेल है। इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए मैं यहाँ पे विटामिन ई का कैप्सूल कट करके इस तरह से इसका जो अंदर जो जेल है वो भी डाल देंगे। आप एक से दो विटामिन ई की कैप्सूल यहाँ पे डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लीजिए। इससे आपके बालों की ग्रोथ भी बढ़ेगी और इसमें शाइनिंग भी आएगी। यदि आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो इसके बिना भी ये तेल उतना ही गुणकारी रहेगा। इस तेल को आप यूज़ करो, अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.